नमस्कार सिक्षक साथियों, एना युवेल्स के इस चर्चा सत्र में आप सभी का स्वागत है, मैं डाक्टर इशब कुमार मिस्र, आज आपके साथ बहुवर्गी सिक्षण में समय प्रबंदन विशेवर पर चर्चा करने जा रहा हूं। यदि सामाने कक्षा सिक्षण की तुलना में कहें, तो जहां आप अलग-अलग समया विद उपर अलग-अलग विशेवस्त और पाठ योजना कर्यान विद करते हैं, वही बहुवर्गी सिक्षण में आपको एक समया वदी विशेश में एक ऐसी पाठ योजना द्वारा सामाने कक्षा के लिए आपको कक्षा में एक जैसे समू को एक विशेव पढ़ाना है, जिसका पाठ करम सू परिवासित है, उससे संबंदे सिक्षण सामक्री आप तयार करते हैं, कक्षा में उस पाठ को क्रियानवित करते हैं और उसका आतलन करते हैं, समय प्रबंधन की आ आप बहु कक्षा को समस्या मूलक मान रहे हैं, बोज मान रहे हैं या आप इस अभिवरेणा से कारे कर रहे हैं कि इस बहु कक्षा को पढ़ाने के लिए आप कोई न कोई रास्ता खोज लेंगे। एक ऐसा रास्ता जहां बच्चों को सीखने का आवसर होगा, आपको बढ़ाने का आवसर होगा और दोनों की गुणवत्ता भी पूर्टया सुनेचित की जाएगी। इस रास्ते पर आगे बढ़ते हुए आप विचारिए क्या आप अपने कक्षा के विद्यातियों की विविद्धा से परचित हैं। अर्थात आपकी बहुवर्गी का अक्षा उपलब्दी हस्तर में, रुची में, अभी प्रेणिनाम में, अधिगम योगिता में, अधिगम सहली में, अधिगम गती में किस प्रकार से भिन हैं इसके संग्यान में रखने की जरूत है। इसी के समानतर आपको यह भी ध्यान रखने की आप सकता है, कि जिस समुदाय और परिवेस में विद्ध्याले हैं, उससे आप कितना परचित हैं। क्योंकि प्रायह बहुवर्गी विद्ध्याले ऐसे समुदायों के बीच इस्तित हैं, जो हासिय से आते हैं, जो भिखरे हुए हैं, जहां आवासी या स्वासमन्द स्थितियां ठीक नहीं हैं। हाँ, यह हावस्य है कि यव आप अस्थाने समुदाय से परचित होंगे, तो आप बहुवर्गी कख्षा का नियोजन और अच्छी तरीके से कर सकते हैं। यह अभी ध्यान रखने के आवसकता है कि आप स्वयम विद्यार्थियों की आवसकताओं के परटी कितना सचेत हैं। आइए बात करते हैं कि आप अपनी बहुवर्गी कख्षा में समय का प्रबंधन किस प्रकार से कर सकते हैं। इसके लिए आप तीन साधनों की मदद ले सकते हैं। पीयर लर्निंग और मॉनिटर व्यवस्ता यह सबसे महत्पूर साधन है। इसके अंतरगत आप बड़ी कख्षा के विद्यार्थियों को पीयर ट्यूटर या मॉनिटर के रूप में नियूट कर सकते हैं। जो कख्षा में सिख्षक जैसी निगरानी करते हैं और कख्षा के संचालन में मदद करते हैं। दूसरा सामुहिक और वैक्तिक क्रिया कलाब, आप कई बार कक्षा को वैक्तिक और सामुहिक कारे के तालमेल और सामंजसे से भी पढ़ा सकते हैं, जब आप एक कक्षा में सिक्षन कर रहे हूं, तो दूसरी कक्षा को सामुहिक कारे दे सकते हैं, जब पहली वाली कक्षा को आ वरगी कक्षा में उप्योगी सिद्ध होती है जो आपको कक्षा के निर्धारिस समय में किसी समूव विसेश को सनलगन करने में मदद करती है अब आप देखेंगे तीन साथों का मैंने उनले किया पियर ट्यूटरिंग सामुहिक और व्यक्तिक क्रिया करा तीसरा स्वा अध्यान सामंगरी और इनका संयोजन आप तीन तरीके से कर सकते हैं विद्यार्थी सिख्षक जहां प्रतेक्ष्षण कर रहे हैं विद्यार्थी विद्यार्थी पियर लर्निंग विद्यार्थी अध्य कर रहे हैं तीन जहां विद्यार्टी स्वाध्यन सामगरी के सांसरलंगना है अर्थात एक कक्षा का संचालन तीन सनलंगनताओं से हो रहा है तो अब आपको सुविधा है कि आप किसे कैसे पढ़ाएं गए अगर मैं मान लूँ कि आपके कक्षा किया वदी एक गंटा है और त दूसरे 20 मिनट को कक्षा एक को स्वाध्यन द्वारा पढ़ाया जा रहा है कक्षा 2 में सिक्षक है कक्षा 3 में मानिटर है और अंतिम के 20 मिनट में कक्षा 1 में मानिटर है कक्षा 2 को स्वाध्यन सामगरी कक्षा 3 में सिक्षक है इस प्रकार के साहियोजन द्वारा आप प्रबंदन का पार्ट चर्या का थीमेटिक स्वरूप इसके माध्यम से एक समान विसाय को अलग-अलग कठीनाई अस्तर पर पढ़ाया जा सकता है एक सामाने कक्षा की तरह आप पार्ट योजिना का क्रियानिवन करते हैं लेकिन यहां कक्षा या योगिता अधारिस समू दक्षता के अलग-अलग इस्तर निकालने होंगे और इन दक्षता के अस्तर को कक्षाओं के अनुरूप विभाजित करना होगा उधारण के लिए आपने कक्षा एक-दो-तीन को गणित पढ़ाने के लिए एक मैट्रिक्स दे दी जिसमें गिंतियों का योग शैतित और और करम में लिखने को कह सकते हैं कक्षा तीन के विद्यार्थियों को तीन अंकी संख्या बनाने को कह सकते हैं यहां एक ठीम से तीन अलग-अलग दच्छताओं के समवर्धन को आपने एक ही कक्षा में क्रियानवित किया और अपना समय का प्रभावपूर्ण प्रबंधन भी अपने कर लिया समय प्रबंधन के संदर में आप दो निसकर्स तक पहुंच सकते हैं पहला कक्षा के क्रिया कलाप का नियोजन कक्षा में दूसरा कक्षा में दाइत्व का वितरन जब मैं कह रहा हूं कक्षा में क्रिया कलाप का नियोजन तो आसर यह है कि आपने जो क्रिया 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 क करें तो आप स्वाध्यायकारे दें आप पीय ट्यूटरिंग करें तो इंडिपेंडेंडेंट्ट वर्ट ले आप कक्षा में किसी योजना को क्रियानुवित कर रहे हैं तो कई बार समुधाइगत वीदियों को भी स्थान दें इस प्रकार क्रिया कलापों का सवयोजन समय के प्रबंधन में मडध करता है अब जिन क्रिया कलापो को आप कख्षा में क्रियानविक कर रहे हैं और एक सिद्धी कख्षाएं हैं वहां पर दाइतों का वित्रण भी इस पश्ट होना चाहिए कि विद्यार्थी से क्या पेक्षित है सिख्षक से क्या पेक्षित है और वे किस प्रकार से इसे क्रियानविद करेंगे आईए हम बात करते हैं समय प्रबंदन के कुछ अन्य युक्तियों के लिए क्रिया कलाप सिख के ही संबन्द में मैं कहना चाहूंगा आप तरह तरह के कारे प्रपत्र बनाए यह तैंक करें कि कौन कब क्या करेगा और इसकी सहमती विद्यार्थियों से लिए विद्यार्थियों को भी इसकी जानकारी हो इसे कक्षा में चार्ट या पोश्टर के माध्यम से प्रस्तुत के लें छोटी कक्षाओं के विद्यार्थियों के लिए सचित्र पुस्तकों जैसे संसाधन को कक्षा में रखें इससे क्या होगा जब उन्हें स्वाध्याय कारे सौपना होगा तो उन्हें इन पुस्तकों को पढ़ने का कारे सौपा जा सकता है इसी प्रकार बड़ी कक्षाओं में स्वतंत रध्यन की प्रविति विख्षित करें उन्हें कई पाठिसागामी क्रियाओं में सनलंगन करें, स्वतंत पर्योजनाएं दें भाशा और गनित की कक्षा को प्रातर काल में ही रखें इससे विद्यार्टियों का अवधान बना रहता है समय सार्णी को लोचसील रखें इसके क्रियानवेन के अनुभवों के अधार पर बदलाओ करते रहें बदलाओ का उद्देस यह होना चाहिए कि प्रतेक कक्षा को सिखषक से प्रत्यक्ष संबाद का अधिक्तम मौफा मिले कहीं ऐसा तो नहीं हो रहा है कि एक कक्षा विश्यस के साथ आप अधिक समय दे रहे हैं और दूसरी कक्षा पीर लर्निंग और स्वाध्याय कारे में अधिक जुड़ी हुई हैं इस प्राकार के कसोठियों पर आप अपने समय स्वरूप में असानी के साथ पढ़ाय जा सकता है जैसे वनस्पतियों का नाम करन और अस्थानी मनस्पतियों का स्वरूप जल समस्या राष्ट्री तेवहर और नागरिक्ता के विशे इन्हें समुदाय के साथ जोड़कर कक्षा का समय प्रबंधन करते वे पढ़ाएं लेकिन कुछ विशे ऐसे होते हैं जिने कक्षा वार पढ़ाय जाने की आप सकता ह यह होती है आप ही अदियान रखें कि विशे को इस प्रकार की कैटेगरीह में भी बांटे वे विशे जो सारी कक्षाओं को एकसाथ पढ़ाय zach सकते हैं वे विशे जो कक्षा वार पढ़ाय जाने चाहिए और स मैसाणे में इसे भी स्थान दे छोटी कश्णं के विद्याति नहीं कर रहे हैं प्रत्यक्ष कच्छा सिक्षण में सनलगने नहीं है तो वे खेल कूद आदी में सनलगने रहें यह भी ध्यान रखें कि दो आसन या क्रमागत कख्षाओं का सायोजन आपको एक सुविधा जन्यकिस्तिती पैदा करता है इसलिए आप गत्वीदियो में एक र विद्यार्थी है तो समय प्रबंदन में उसकी आफसेक्ता भी संबोधित हो वह कहां बैठेगा क्या करेगा कैसे मॉनिटरिंग होगी कौन उसका ट्यूटर होगा कौन उसकी मदद करेगा इसकी भी विस्तित रूप रेखा आपको तयार करनी चाहिए बहुवर्गी कक्षा का नहों प्राप्त है तो वे इस माइंसेट से आपके समू को पस्तित होंगे कि पूरे समय तक चाहे समू का रहे हो चाहे खेल हो चाहे व्याख्यां द्वारा सिक्षण सिक्षक उनके समू से जुड़ा है जबकि बहुवर्गी सिक्षण में आप लगातार एक कक्षा के साड़ी में कैसे प्रतिविंबित हो रही है और उस समय विद्यार्थियों से क्या पेक्षाएं हैं यह विद्यार्थियों को इसपश्ट की जाए और ऐसा माहौल तयार किया जाए कि वे उसमें सहयोग प्रदान करें एक उपाय आप और भी कर सकते हैं एक जान सूची का प् आपको अपनी कख्षा को नियोजित करने में मददगार से दोगी यह भी ध्यान रखें कि शिल्प कार्यान भाव और अने सामुदाई गत्विधियां केवल पाठी सागामी गत्विधियां नहीं हैं पाठी चर्या के थीमेटिक अनकूलन में यदि आप इने अस्तान देंगे तो आपके समय प्रबंधन में इनकी भूमी का महत्पूर्ण हो जाएगी इन गत्विधियों में विद्यार्थी विषय सीखने के साथ साथ एक साथ मिस्रिस सम्मू में सनलगन होगा और वहां पर आपका कारे अवलोकन करना उनसे मारदसन प्रदान करना होगा इसी के समान अंतर विद्यार्थी के वार्षिक धैनिक और मासिक चक्र में सामुदायक उत्सव और सांस्कते कार्यकरमों को विषय से जोड़ते हुए उनका थीमेटिक अनुकूलन करते हुए कक्षा की निरस्ता को तोड़ने का प्रयास करें विद्यार्थियों को ने भागिद कख्षा सिक्षन एक जटिल कारे नहीं है एक सरल किन्तु नियोजित कारे है आपको एक प्रबंधर के रूप में क्रिया कलाप समय और संसाधन इस धंग से नियोजित करने हैं कि एक अस्थान एक समय पर एक से अधिक कख्षाओं को अधिगम सनलगनताएं प्रदान की जा सके आप मनंसील सिख्षक की रूप में यह अवसर अपने विद्यार्थियों को उपलब्द खरा सकते हैं आशा है कि यह चर्चा आपके लिए लावकारी सिद्ध होगी धन्यवाद